हर हर महादेव। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि जब हम हरिद्वार से कावड़ उठाते हैं तो उठाने के बाद में हम अपने कौन कौन से ऐसे नियम हैं जो हमें याद रखने ज़रूरी हैं। दोस्तों, अगर आप हरिद्वार से कावड़ उठाने वाले हैं और आप एक आध दिन में हरिद्वार जाने वाले हैं तो आपको पता होना ज़रूरी है कि हम कौन कौन से नियम माने कि हर कावड़ हमारी सही सलामत हम बाबा के जल तक पहुंच जाए। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जो लाल वाला बटन है प्लीज़ इसे दबा दें हमारे, जो आपको हमारी हर वीडियो टाइम तक पहुंचते रहे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो बंदे पे, जो बाबा के भक्त हैं, भोले बाबा के भक्त हैं, जो पहली बार कावड़ लेना, लेने आने वाले हैं हरिद्वार, तो इन लोगों को पता नहीं रहता कि हम कौन से नियम माने, ऐसे क्या-क्या नियम हैं जो हमारी कावड़ बेकार ना हो, खंडित ना हो और हमारी कावड़ सही सलामत बाबा के दरबार तक पहुंच जाए। तो इसलिए आज मैं बात करने वाला हूं हमारे ऐसे कौन-कौन से नियम हैं जो हम अपने ऊपर लागू करें। दोस्तों, मैं कम से कम सात आठ साल से हर बार कावड़ लेने जाता हूं और गो-, गोमुख से भी मैं कई बार कावड़ ले आया हूं, तो इसे मुझे नॉलेज पता है। और जो मेरे गुरुजी हैं, मेरे जो गुरुजी हैं और जो मुझसे बड़े-बड़े हैं, तो मैं उनसे मैंने सीखा है कि हम कौन-कौन से नियम माने और कैसे-कैसे नियम हैं। हम बात करते हैं पहले नियम की। भोले भक्तों कावड़ लेने के लिए दौरान किसी भी प्रकार का नशा नहीं करना चाहिए। अगर आप नशा के आदी हो तो आपको नशा किसी चीज़ का नहीं करना चाहिए। बहुत से भोले भक्त होते हैं जो भांग का सेवन करते हैं, जिनको देखो ऐसा होता है जिन्होंने पहली पहली बार कावड़ ला रहे हैं उनको डायरेक्ट भांग पिया दी जाए तो नशा में आकर वो कावड़ भी लेकर गिर सकते हैं, कावड़ खंडित हो, हो सकती है। इसलिए आपसे निवेदन है कि आप किसी प्रकार का नशा ना करें। दूसरे नंबर पर आपको मांस मदिरा आदि सेवन भी नहीं करना है। जब आप घर से निकलो तो इन बात में ध्यान रखना कि मांस मदिरा इन चीज़ों का कुछ आपको परहेज करना है जब तक बाबा पे जल नहीं चढ़ जाए। हमारा दूसरा है, हमें प्याज लहसुन का सेवन भी बिल्कुल ही नहीं करना है। हमें जब हमें कावड़ लेके जाना निकलना है घर से, तो जब तक आप घर पे जब तक आप सेवन कर सकते हो, घर से निकलने के बाद में जब किसी रास्ता बीच में होटल पर रखोगे तो हाँ भी आप कर सकते हो, लेकिन हरिद्वार पहुंचने के बाद में आप इन चीज़ों का सेवन बिल्कुल बंद कर दें। फिर आता हम जब हम कावड़ उठाते हैं तो कावड़ बिना नहाए हुए कावड़ कभी ना उठाएं, नहा लें, स्नान कर लें और फिर अपनी कावड़ उठाएं। फिर इसके बाद हमारा पांचवा पॉइंट आता कि कावड़ यात्रा के दौरान आपको तेल, साबुन, कंघी व अन्य श्रृंगार सामग्री जो सामग्री होती हैं, लेडीज़ हो या जेंट्स हो, आपको कुछ नहीं करना है। ये सामग्री अलाउ नहीं है। आप नहीं तेल लगा सकते, नहीं साबुन, ना कंघी, नहीं बाल काट सकते। अब जैसे हो, पाँच दिन लगे, दस दिन लगे आपको कावड़ में, आपको जैसा आपको वैसा ही रहना है।
फिर आता आपका, अगर आप कावड़िया लेके, कावड़ लेके रास्ते में जैसे चलते हो और आप कहीं विश्राम करते हो तो आपको किसी खाट या कुर्सी पर नहीं बैठना है। अगर खाट या कुर्सी पर बैठोगे तो आपकी यात्रा भंग हो सकती है, इसलिए आप नीचे बैठें, नीचे ही सोएं और नीचे ही भोजन करें। ये हमारे बाबा का नियम है। फिर आता हमारा सातवां नंबर, हम चमड़े से बनी कुछ भी चीज़ अपने ऊपर लागू ना होने दें या किसी चमड़े की चीज़ को ना छुएं। जैसे आपको चमड़े का पर्स होता है तो उस चमड़े को बस अपने घर छोड़ दें। बहुत सी चीज़ चमड़े की ऐसी होती हैं जो बिल्कुल प्योर होती हैं और इन्हें आप अपने ऊपर लागू ना होने दें, इन्हें दूर रखें दूर रखें। फिर आता है हमें रास्ते में, जैसे आप कावड़ लेके जा रहे हो तो रास्ते में कहीं भी जैसे आपको प्यास लगती है या कुछ और व्यवस्था, आपको कुछ कावड़ में भारी वजन है कुछ, तो आप रास्ता बीच में अपनी कावड़ को ना रखें। या तो अपनी कावड़ को ऐसी जगह रखें जहां आप कावड़ अपनी खंडित ना हो, कहीं झुला दें, बस पेड़ के नीचे या ज़मीन पर कावड़ को ना रखें। फिर उसके बाद में कावड़ उठाने के बाद आप जिसे बात करोगे, सबसे बात होती, आप जैसे आप जैसे कावड़ उठाओगे तो आप नाम लेके किसी से बात ना करें। अगर नाम लेते हो तो जैसे सोनू भोले हो गया या फिर भोले भोले कह के बात करते हैं, या और जो लेडीज़ हो तो भोलन बात, अगर लेडीज़ से बात कर रहे हो तो भोलन कह के बात करें। और बीच बीच में रास्ते में अगर कोई ना हो तो बाबा का ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए चलें। फिर हम बात करते हैं, ये तो हमारे नियम हो गए। तो मेन सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कि हम जब कावड़ कंधे पर रखें तो बहुत से भोले भक्त को एक या दो किलोमीटर के बाद में कंधे में दर्द होने लगता, तो इनको ये नहीं पता होता कि हम अपनी कावड़ को कैसे बदलें। बहुत से भक्त सोचते हैं भोले बाबा के कि हम कावड़ उठा के सीधे अपने सिर के ऊपर कर निकाल के, नहीं, ऐसे हमारी कावड़ बेकार हो जाएगी। एक कंधे पे से, जिस कंधे पे है उसी कंधे पे से दूसरे कंधे पे को पीछे कर लेना है, मतलब सिर के ऊपर कर नहीं लेना, कंधा कर पीछे कर आपको कावड़ अपने दूसरे कंधा पर रखनी है, जिससे कि हमारी कावड़ खंडित ना हो। क्योंकि कावड़ खंडित होने के बाद में फिर इसमें बहुत मुश्किल होता है कि आपका कावड़ सही हो जाए। जो बढ़िया जो आपके भक्त होते हैं वो आपके कावड़ को सही कर देते हैं। इसी प्रकार के कठिन नियमों को पालन करके हम कावड़ यात्रा अपनी सफल करते हैं। इसलिए सबसे मेन बात आती है हमारी कि कावड़िया यात्रा इतने सारे नियमों को मानने के बाद अपनी कावड़ पूरी होती है। इसमें कुछ नियम।